नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। उत्तर प्रदेश पेंशन योजना 2023 के अंतर्गत जिन व्यक्तियों को लिस्ट में अपना नाम देखना नहीं आता, नई pension लिस्ट 2023 के अंतर्गत वह अपना नाम कैसे चेक कर सकते हैं, लिस्ट में देखने का सही तरीका क्या है, लिस्ट में आपका नाम शामिल है या फिर नहीं है, कैसे आप लिस्ट में अपना नाम देख सकते हैं, पहला आपको ये बताया जाएगा। फिर आपको बताया जाएगा जिनको pension नहीं मिली वे pension धारक क्या करें, कैसे वे अपनी pension प्राप्त कर सकते हैं भविष्य में। देखिए, दिव्यांग, विधवा, वृद्धावस्था और कुष्ठावस्था सभी pension धारकों के लिए आज की यह एक महत्वपूर्ण जानकारी है। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं। स्टेप बाय स्टेप सभी जानकारी डिटेल वाइज में आपको दे देते हैं। आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर गूगल ओपन किया हुआ है, क्रोम ब्राउजर। यहाँ पर आने के बाद आपको उत्तर प्रदेश का जो pension portal है वह ओपन कर लेना है। क्या यहाँ पर लिखना होगा आपको ये समझिए, हम सीधा लिख लेते हैं यहाँ पर यूपी pension. यहाँ दोस्तों हमने लिखा यहाँ पर यूपी pension और लिखकर हमने सर्च कर दिया, आपको भी सर्च कर देना है। शुरू में ही आपको लिखा मिलेगा S S P U P dot G O V dot in UP pension scheme, आपको इस पर ही क्लिक कर देना है। जैसे हमने क्लिक किया हमारे सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो चुका है, आपके सामने भी ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एकीकृत सामाजिक pension portal, यानी कि मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार की तरफ से उनकी देखरेख में यह pension portal चलाया जा रहा है। जितने भी pension से संबंधित अपडेट आते हैं आप यहाँ से चेक कर सकते हैं। pension बढ़ी है या फिर नहीं बढ़ी है, कितनी pension बढ़ोतरी हुई है, ये सभी जानकारी यहाँ से पोर्टल से ही आप चेक कर सकते हैं। देखिए आज हम आपको बताने वाले हैं कि न्यू लिस्ट में आप कैसे अपना नाम देख सकते हैं। देखिए सबसे पहले हम यहाँ से थ्री डॉट्स पर जाते हैं। थ्री डॉट्स पर जाने के बाद अपने फोन को हम डेस्कटॉप साइट में ओपन कर लेते हैं, यानी कि जैसे कंप्यूटर ओपन होता है। देखिए डेस्कटॉप साइट हमने ओपन की, अब हमारे सामने इस प्रकार से पेज ओपन हो चुका है। देखिए इस आ, इस पोर्टल पर चार pension योजना यानी कि चार pension योजना चलाई जा रही है। पहली है वृद्धावस्था, दूसरी है निराश्रित महिला pension यानी कि तलाकशुदा और विधवा महिलाओं के लिए pension यहाँ से चेक कर सकते हैं। दूसरा है divyang pension योजना, और दोस्तों तीन pension आपको देखने को मिलेगी। चौथी है वह है यहाँ पर kushtawasta pension योजना, यानी कि चार pension योजना यहाँ पर उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा चलाई जा रही है। कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनको तीन हजार रुपये प्रति माह सरकार, उत्तर प्रदेश सरकार pension दे रही है। वे कौन से pension धारक है? कुष्ठ अवस्था pension धारक। जिनकी भी कुष्ठ अवस्था pension बनी हुई है उन्हें तीन हजार रुपये हर महीने सरकार बैंक खाते में उनके ट्रांसफर करती है। लेकिन दोस्तों यहाँ पर बात करें निराश्रित या तलाकशुदा महिलाओं को तो उनको एक हजार रुपये प्रति माह pension दिए जाते हैं। ऐसे ही एक हजार रुपये दिव्यांग व्यक्तियों को दिए जाते हैं और एक हजार रुपये वृद्धावस्था pension धारकों को दिए जाते हैं। लेकिन इन सभी के बैंक खाते में हर महीने pension transfer नहीं की जाती। तीन महीने के बाद चौथे महीने में ये pension राशि लाभार्थी बैंक खाते में तीन हज़ार रुपये, यानी कि एक महीने के एक हज़ार रुपये, तीन महीने के तीन हज़ार रुपये, ये pension राशि सरकार तीन महीने के बाद चौथे महीने में लाभार्थी बैंक खाते में pension राशि ट्रांसफर करती है। लेकिन जो अब आपको pension दी जा रही है वह अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर महीने की दी जा रही है, आपके बैंक खाते में ट्रांसफर की जा रही है। तो दोस्तों हम यहाँ पर किसी एक pension पर क्लिक कर लेते हैं, आपको उस पर क्लिक करना है। आप जिस भी pension का लाभ ले रहे हैं आपकी pension बनी हुई है। तो हम सीधा यहाँ पर divyang pension योजना पर क्लिक करते हैं, योजना के विषय पर। देखिए यहाँ पर लिखा है नीचे योजना के विषय पर, सभी के नीचे लिखा हुआ है, तो आपको योजना के विषय पर ही क्लिक करना है। हमने क्लिक किया, हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है।
नमस्कार एकीकृत pension portal समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
नीचे आपको स्क्रॉल डाउन करना है। अब यहाँ से आपको देखिए लिखा है पेंशनर सूची, यहाँ पर पूरा सारांश pension का दिया गया है। तो यहाँ पर हम सीधा क्लिक कर लेते हैं pension सूची 2022-23। अब देखिए जैसे हम यहाँ पर इस पर क्लिक कर लेते हैं, क्लिक होने के बाद हमारे सामने जो अगला पेज है वह ओपन होने जा रहा है।
नमस्कार एकीकृत pension portal समाज कल्याण विभाग उत्तर प्रदेश की वेबसाइट पर आपका स्वागत है।
थोड़ा समय लगता है लेकिन ओपन हो जाएगा। आपके सामने भी इस प्रकार से ओपन हो जाता है। तो यहाँ से जितने भी आपके जनपद हैं, इन जनपद में से आपको अपना जनपद का चुनाव कर लेना है। देखिए दोस्तों उत्तर प्रदेश में टोटल 75 डिस्ट्रिक्ट है, 75 जिले हैं। तो यहाँ पर आप देखिए 75 आपको लास्ट में लिखा मिलेगा, यहाँ पर 75 है। इनमें से जो भी आपका जिला है, डिस्ट्रिक्ट है, जनपद है, आपको उसका चुनाव कर लेना है। हम यहाँ पर किसी एक पर आ, क्लिक कर लेते हैं, किसी एक का चुनाव कर लेते हैं, आपको उसका चुनाव करना है जो आपका है। तो देखिए यहाँ पर जैसे हमने चुनाव किया, हमारे सामने जो अगला पेज है वह ओपन हो चुका है। ओपन होने के बाद यहाँ से देखिए जितने भी गांव के pension धारक हैं, ग्रामीण क्षेत्र के pension धारक हैं, उन्हें अपना यहाँ से विकास खंड का चुनाव कर लेना है। अब यदि कोई शहर का pension धारक है तो उन्हें यहाँ से अपना नगर निकाय का चुनाव करना है। देखिए नगर निकाय नीचे लिखा हुआ है। अब इसमें से जितने भी pension धारक है, आपको पता होगा कि आप गांव में रहते हैं या शहर में रहते हैं, तो यहाँ से आपको चुनाव कर लेना है। हम यहाँ पर किसी एक का चुनाव कर लेते हैं। देखिए यहाँ पर हमने किसी एक पर क्लिक किया, आपको भी चुनाव कर लेना है। अब हमारे सामने अगला पेज ओपन हो चुका है। देखिए यहाँ पर देखिए वार्ड नंबर लिखा है, यहाँ पर क्वार्टर वन है, क्वार्टर टू है, क्वार्टर थ्री है, क्वार्टर फोर है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अब ध्यान से समझना होगा। देखिए यहाँ पर आपको क्या समझना है, यहाँ पर देखिए क्वार्टर लिखा है, quarter one, quarter two, quarter three, quarter four. देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको जो pension दी गई थी वह आपको मिल चुकी है। कुछ ऐसे pension धारक हैं जिनको एक भी क्वार्टर की pension नहीं मिली, तो उनके pension में कुछ गड़बड़ी है, उनको जांच कराना हो, कैसी जांच, उसके भी आपको जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों देखिए आपको इस समय जो pension दी जा रही है वह है अक्टूबर और नवंबर दिसंबर की दी जा रही है, यानी कि ये pension राशि आपको देखने को मिलेगी इस थर्ड क्वार्टर में, यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। कुछ ऐसे pension धारक है वह देख रहे हैं इस वाले क्वार्टर में और इस वाले क्वार्टर में। ज्यादातर pension धारक यही गलती करते हैं कि वे इस क्वार्टर में देख सकते हैं और कहते हैं कि सर लिस्ट में हमारा नाम है लेकिन pension बैंक खाते में नहीं पहुंच रही है। तो दोस्तों आपको ऐसी गलती नहीं करनी है। आपको pension जो देखनी है वह अक्टूबर और नवंबर की यदि आपके बैंक खाते में आ गई है तो आपको यहाँ पर इस कॉलम में देखनी है। अब आप ये सोच रहे हैं कि ये, ये कॉलम तो खाली है, यहाँ पर कुछ नहीं है। दोस्तों देखिए अभी ये पोर्टल अपडेट नहीं किया गया है। यह पोर्टल अपडेट जब किया जाएगा जब सभी उत्तर प्रदेश में जितने भी pension धारक हैं सभी को pension राशि दे दी जाएगी। जैसे pension राशि सभी को मिल जाएगी तो कुछ दिनों के बाद ये पोर्टल अपडेट हो जाएगा और आप यहाँ से अपनी pension चेक कर सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए हम किसी एक पर क्लिक करके दिखाते हैं। हम जैसे मान लीजिए हम क्लिक करते हैं इस पर, क्योंकि देखिए चाहे आप ग्रामीण क्षेत्र को या शहरी क्षेत्र को, यहाँ पर किसी की भी कॉलम में लिस्ट में नाम देखने को नहीं लगा क्योंकि ये पोर्टल अभी अपडेट नहीं किया गया है। तो देखिए आपको यहाँ पर इस वाले में ही चेक करना है। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए कि हम यहाँ पर क्लिक कर लेते हैं इस वाले पर। देखिए हम यहाँ पर सेकंड वाले पर क्लिक कर लेते हैं। देखिए हमने यहाँ पर क्लिक किया। अब हम क्लिक क्यों करें ये समझिए। देखिए हमने यहाँ पर क्लिक किया, अब क्लिक जैसे हमने किया तो हमारे सामने अगला पेज यहाँ पर ओपन हो चुका है। यहाँ पर ओपन होने के बाद सबसे पहले तो pension धारकों को यहाँ पर अपना रजिस्ट्रेशन देखना है। यहाँ पर pension धारक का नाम देखना है, अपने पिता पति का, यहाँ पर मोबाइल नंबर है, किस वर्ग में आते हैं, जनरल, ओबीसी, माइनॉरिटी, और कितनी pension राशि यहाँ पर दी जा रही है। बैंक का नाम देखिए, अपना अकाउंट नंबर देखिए और ट्रांजेक्शन इसे देखिए, पेमेंट रिलीज। तो दोस्तों यहाँ पर ये तो हम क्वार्टर टू का आपको फॉर एग्जांपल के तौर पर समझा रहे हैं कि आप कैसे देख सकते हैं। देखिए सबसे पहले तो आपको यहाँ पर अपना नाम चेक करना है, अपने नाम के सामने ये अपना रजिस्ट्रेशन संख्या है और यहाँ पर देखना है, क्योंकि दोस्तों बहुत से ऐसे pension धारक है जिनका नाम लिस्ट में से कट चुका है, क्योंकि कुछ ऐसे pension धारक थे सरकार को, गवर्नमेंट को अपात्र पाए गए थे, उनका नाम लिस्ट में से हटा दिया है, धोखाधड़ी से दस्तावेज बनवाकर वे सरकार से pension प्राप्त कर रहे थे। और कुछ ऐसे pension धारक थे कि जिनकी मृत्यु पहले ही हो चुकी थी, लेकिन उनके बैंक खाते में सरकार pension transfer कर रही थी, लेकिन जैसे उनको मालूम हुआ अब उनकी भी pension बंद हो चुकी है। तो इस प्रकार से बहुत ही ऐसे pension धारक है जिनका नाम लिस्ट में से हटा दिया गया है। देखिए दोस्तों हम यहाँ पर आपको बैग लेकर आ चुके हैं और यदि आप भी लिस्ट में 2023 में अपनी pension देखना चाहते हैं तो आपको जैसे ही pension portal पर pension update हो जाती है तो यहाँ पर इस वाले कॉलम में आपको अपना नाम देखना होगा। इस वाले कॉलम में आपको अपना नाम देखना है, लिस्ट में अपना नाम देखना है और देखना है कितनी pension राशि आपके बैंक खाते में ट्रांसफर की गई है सरकार द्वारा। अब दोस्तों देखिए जिस pension धारकों को तीन महीने से, छह महीने से या सात महीने से pension राशि नहीं दी जा रही है, pension राशि प्राप्त नहीं हो रही है, ऐसे pension धारकों को उत्तर प्रदेश pension धारकों को क्या करना है। देखिए जितने भी उत्तर प्रदेश के pension धारक हैं जिनको pension नहीं मिल रही है, सबसे पहले तो उन्हें अपने pension एप्लीकेशन फॉर्म की जांच करानी होगी। देखना होगा क्या यहाँ पर ये चार कॉलम आपके सही हैं, ये पहला कंप्लीट है, दूसरा, तीसरा, ये सभी कंप्लीट आपके होना चाहिए। आपका पीएमएस वैलिडेशन एक्सेप्ट होना चाहिए, जिनका वैलिडेशन एक्सेप्ट नहीं है उनको pension नहीं दी जा रही है। दोस्तों कारण भी आप यहाँ पर समझ रहे हैं क्या कारण है जिनको pension नहीं दी जा रही है। उसके बाद यहाँ पर आपको व्यक्तित्व विवरण मिलेगा, यानी कि pension धारक की पर्सनल डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। आपके नाम में, स्पेलिंग्स में, मात्राओं में कोई भी गलती नहीं होनी चाहिए। तो ये भी pension जिसकी गलती हो रही है ये भी एक बड़ा कारण है pension ना आने का। फिर आपको मिलता है बैंक कॉलम। इस बैंक कॉलम में आपकी पर्सनल डिटेल मिलती है, जैसे कि यहाँ पर आपका अकाउंट नंबर, आईएफएससी कोड, आपका ब्रांच कौन सी है, तो ये सभी जानकारी आपको चेक कर लेनी है। बहुत से ऐसे pension धारक है कि जिसका आईएफएससी कोड गलत हो रहा है, उसकी वजह से pension रोक ली गई है। तो ये सभी आपको ठीक करा लेनी है। ठीक आप कैसे करा सकते हैं, यदि आपके भी इस प्रकार से आवेदन फॉर्म में कोई गलतियां पा रही है तो यहाँ पर आपको जो आपका जिला समाज कल्याण है, विकास भवन है, वहां पर आपको अधिकारियों के पास आपका जो आधार कार्ड है वह आपको लेकर जाना है। डॉक्यूमेंट समझते रहिएगा, आधार कार्ड पहला है आपका, फिर दूसरा है आपका मोबाइल नंबर, तीसरा है आपकी बैंक की पासबुक, जिस बैंक में आपका बैंक खाता था, आपकी pension पहले आ रही थी उस बैंक की आपको फोटो स्टेट कराकर पासबुक की वह लेकर चले जानी है। तो यहाँ पर ये कार्य आपको करना है। तीन डॉक्यूमेंट हमने यहाँ पर आपको बताए हैं। देखिए, पहला आधार कार्ड है, मोबाइल नंबर है और बैंक की पासबुक है। और इसकी जो यानी कि आवेदन करते समय आपको एक स्लिप दी गई होगी इस pension की, या फिर आप अपना pension रजिस्ट्रेशन नंबर आपको लिखा होगा पहले से ही, यदि मालूम नहीं है तो जब आपने आवेदन किया था वहाँ से आपको एक स्लिप मिली होगी, वह स्लिप लेकर चले जानी है। चार डॉक्यूमेंट आपके हो जाने हैं। तो यहाँ पर आपको विकास भवन में या फिर जिला समाज कल्याण में जाकर आपको जमा कर देने हैं और उनको बताना है कि सर इतने महीने से हमारी pension नहीं आ रही है। वहाँ पर अपने लैपटॉप में या कंप्यूटर में वे चेक करेंगे और देखकर बता देंगे कि क्या कारण है आपकी pension ना आने का, और ये सभी डॉक्यूमेंट वहाँ जमा करके आप अपनी pension संशोधन करा सकते हैं। और यहाँ पर दो कार्य आपको और करने हैं। जिन pension धारक ने अभी तक अपना ई के वाई सी नहीं कराया तो अपना ई के वाई सी अपनी pension का आपको करा लेना है। आधार कार्ड और मोबाइल नंबर के माध्यम से नज़दीकी सी एस सी सेंटर पर जाकर ये कार्य आप स्वयं करा सकते हैं। अब यहाँ पर आपको कुछ ऐसे pension धारक है कि जिन्होंने अपना बैंक के वाई सी नहीं कराया। एक होता है pension के वाई सी, एक होता है बैंक के वाई सी। तो यहाँ पर बैंक के वाई सी के लिए आपका आधार कार्ड, मोबाइल नंबर और पैन कार्ड की आवश्यकता होती है। ये तीनों डॉक्यूमेंट आपको अपने बैंक खाते से लिंक कराने होंगे ताकि pension आने में कोई भी प्रॉब्लम ना हो। समय समय से आपकी pension राशि बैंक खाते में सरकार द्वारा ट्रांसफर की जाए, आपको लाभ मिलता रहे। आशा करते हैं आपको हमारी जानकारी पसंद आ गई होगी और यहाँ पर आपको दोनों तरीके मालूम हो चुके हैं कि सही तरीका pension देखने का, लिस्ट में देखने का क्या तरीका है। तो दोस्तों, यदि आपको हमारी जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है, जिससे हम प्रेरित होते हैं आपके लिए नई नई जानकारी लाने के लिए। लास्ट में निवेदन ये करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।